जय हिंद दोस्तों। देखिए, आज हम connection करेंगे, एक एनर्जी मीटर है, ये डबल पोल एमसीबी है, या तीन एमसीबी है सिंगल पोल का, एक न्यूट्रल वाल है, और तीन Room ka connection karna है, ठीक है। देखिए हम करते हैं। देखिए एनर्जी मीटर में चार टर्मिनल होता है single pole single energy meter में। तो देखिए चार टर्मिनल होता है, तो एक फ़ेज़ लाकर पोल पर से दो तार आते हैं, एक फ़ेज़ एक न्यूट्रल, ठीक है। तो फ़ेज़ लाकर एनर्जी मीटर के एक टर्मिनल पर जोड़ देंगे, ठीक है। अंदर अंदर देखिए connection किया होता है फ़ेज़ का। फिर दूसरे वाले टर्मिनल से लास्ट वाले दाएँ हाथ के फिर लास्ट वाले टर्मिनल से इसको निकाल कर फिर डबल पोल के देखिए चार टर्मिनल है, ठीक है। तो एक वाले टर्मिनल पर जोड़ देंगे, ठीक है। देखिए जुट गया। देखिए अब न्यूट्रल का connection करते हैं। ये हो गया न्यूट्रल, एनर्जी मीटर के दूसरे वाले टर्मिनल पर जोड़ देंगे। फिर बाएँ हाथ के दूसरे वाले टर्मिनल से फिर न्यूट्रल आउट करा लेंगे, ठीक है। फिर डबल पोल के एमसीबी के दूसरे वाले टर्मिनल पर लाकर जोड़ देंगे, ठीक है। और ऊपर से आउट करेगा एमसीबी, डबल पोल जो एमसीबी है उसके ऊपर वाले टर्मिनल से दोनों से आउट करेगा। तो देखिए फ़ेज़ आउट कराएँगे तो ले आकर सिंगल पोल वाला एमसीबी है उसमें ले आकर कनेक्ट कर देंगे। देखिए करते हैं, देखिए लाते हैं। देखिए दोस्तों नीचे वाले टर्मिनल पर आगे कनेक्ट कर देंगे। और फिर देखिए जो सिंगल पोल एमसीबी है इसके नीचे वाले ये आपस में पूरा connection कर देंगे, कनेक्ट कर देंगे, हो गया। देखिए फ़ेज़ ये जो एमसीबी होता है ना, केवल इसमें फ़ेज़ ही का connection होता है, न्यूट्रल इसमें नहीं लगता है, ठीक है। अब देखिए यहाँ से आउट करेगा फ़ेज़, मान लीजिए ये वाला ये वाला एमसीबी है इस Room के लिए, फर्स्ट Room के लिए, ये वाला एमसीबी है सेकंड Room के लिए, ये वाला थर्ड Room के लिए, ठीक है। अब देखिए हम connection करते हैं। यहाँ से देखिए ये वाला एमसीबी है, पहले हम फ़ेज़ ही का connection कर लेते हैं, उसके बाद न्यूट्रल का करेंगे। देखिए फर्स्ट वाले Room में connection कर दिए। देखिए अब दूसरा वाला जो है एमसीबी यहाँ से ऊपर से आउट कराएँगे और लेकर चले आएँगे ये दूसरे वाले Room में। और फिर जो तीसरा वाला है एमसीबी यहाँ से आउट कराएँगे, आ जाएँगे तीसरे वाले रूम में लेकर। फिर अब बच गया न्यूट्रल का connection. अब यो, ये जो बोर्ड दिखाई दे रहा है फ़र्स्ट रूम में, उनमें भी हम connection करके आप लोगों को बताएँगे, ठीक है। देखिए अब न्यूट्रल का connection करते हैं। जब देखिए न्यूट्रल का connection करेंगे, जो डबल पोल एमसीबी है ना, इसमें न्यूट्रल गया है। अब यहाँ से न्यूट्रल आउट करेंगे तो लाकर सीधे न्यूट्रल बार पर कनेक्ट कर देंगे। न्यूट्रल बार के एक टर्मिनल पर कनेक्ट कर देंगे तो न्यूट्रल हो गया। अब यहाँ से न्यूट्रल बार पर से जितने पॉइंट है, मान लीजिए तीन रूम है तो तीनों रूम पर यहाँ से न्यूट्रल बार पर से connection ले लेंगे। देखिए ले लेते हैं इस वाले पर से लाकर तीसरे नंबर वाले में कनेक्ट कर दिया, दूसरे वाले बचा, दूसरे वाले पर भी कनेक्ट कर दे रहे हैं। दूसरे नंबर रूम में भी चला गया न्यूट्रल। अब बच गया फर्स्ट वाला, फर्स्ट वाले में लाकर कनेक्ट कर देंगे। देखिए रूम में हो गया, बार से connection आ गया, न्यूट्रल बार से connection आ गया। अब देखिए हम बोर्ड के जो बोर्ड है अंदर फर्स्ट रूम में, इसमें तीन स्विच है, एक सॉकेट है, एक रेगुलेटर है फैन रेगुलेटर, और एक फ्यूज है। इसमें connection करते हैं। देखिए किस तरह connection कर रहे हैं। देखिए फेज, जो फेज आया है इसको फ्यूज के ऊपर वाले टर्मिनल पर कनेक्ट कर देंगे। अब यहाँ से आउट करेगा, फ्यूज के दूसरे वाले टर्मिनल पर आउट करेगा तो इसको ला देंगे सीधे सॉकेट के एक टर्मिनल पर, ठीक है। नहीं सॉकेट के नहीं, स्विच के एक टर्मिनल पर ला के लगा देंगे, ठीक है। देखिए लाकर लगाते हैं, स्विच के एक टर्मिनल पर लगा देंगे। तो इस वाले स्विच से ना ये सॉकेट कंट्रोल होगा, ठीक है। तो जब स्विच के नीचे वाले टर्मिनल पर कनेक्ट कर देंगे और ऊपर वाले टर्मिनल से इसको आउट कराकर और सॉकेट के एक टर्मिनल पर लगा देंगे, कनेक्ट कर देंगे, हो गया। अब नीचे वाले टर्मिनल से अब इस दोनों स्विच में नीचे वाले टर्मिनल से कनेक्ट कर देंगे। देखिए connection हो गया। और जब फैन, जब फैन है तो फैन, फैन रेगुलेटर से कंट्रोल करना है हम लोगों को, तो ये जो स्विच है रेगुलेटर के पास में, तो इसी से कनेक्ट कर देंगे आप। तो रेगुलेटर में केवल फेज दिया जाता है और फेज ही लिया जाता है, ठीक है। देखिए फेज नीचे लिया कर कनेक्ट कर देंगे और ऊपर वाले टर्मिनल से, इसमें दो टर्मिनल होता है, ऊपर वाले टर्मिनल से लाकर फैन के एक टर्मिनल पर कनेक्ट कर देंगे। और फैन को तो न्यूट्रल फेज दोनों चाहिए चलाने के लिए, तो हम न्यूट्रल भी अभी देते हैं। देखिए कैसे लैंप को जलाने के लिए फ़ेज़ न्यूट्रल दोनों चाहिए तो जो बीच वाला स्विच है, इसको ऊपर वाले टर्मिनल से ले जाकर लैंप के एक टर्मिनल पर कनेक्ट कर देंगे। और लैंप और फ़ैन को दोनों को चलाने के लिए तो न्यूट्रल चाहिए तो देखिए न्यूट्रल का connection किस तरह करते हैं। और सॉकेट के भी न्यूट्रल चाहिए तो न्यूट्रल हम ला देंगे, लाकर सॉकेट के टर्मिनल पर कनेक्ट कर देंगे। और देखिए इसी टर्मिनल पर से चाहे यहाँ से, जहाँ से न्यूट्रल कॉमन होता है, देखिए यहाँ से लाकर कनेक्ट कर देंगे और यहीं से लेकर हम लैंप में कनेक्ट कर देंगे। देखिए वायरिंग हो गया। देखिए जो डबल पोल एमसीबी है ना, ये बत्तीस एम का लिए हैं हम, आया जो ये तीनों Room का है तो दस दस एम्पियर का एमसीबी लिए हैं हम, ठीक है। दोस्तों और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और कुछ आगे आपका मन में विचार आए तो कमेंट में बताइए, हम उस पर भी वीडियो बना देंगे।